तो हेलो दोस्तों, welcome to FireEyes gaming YouTube channel. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोलो रैंक मैच की कुछ tips and tricks के बारे में, जिससे कि गाइज आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगा आपकी गेम प्ले को और भी ज्यादा बेटर करने में। प्लीज वीडियो का एंड तक देखना, आपको काफी कुछ इस वीडियो से सीखने को मिलेगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आज की वीडियो का लाइक है मैं एट्टी के लाइक्स का, और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। टू मिलियन सब्सक्राइबर के काफी ज्यादा करीब है हम, तो यार टू मिलियन जल्दी से कंप्लीट कर दो। और गाइज वीडियोस पे काफी कम व्यूज आ रहे हैं भाई, मैं बोलूँ तो बोलूँ क्या और मतलब क्या ही बोले, तो यार जितना हो सके वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, क्योंकि इंपॉर्टेंट वीडियो है भाई। इस वीडियो से बहुत सी नॉलेज मिलेगी आपको, तो यार आपके दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करो। तो मेरा नाम है प्रथम, आप लोग देख रहे हो fire eyes gaming YouTube channel. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना है, आपको लैंडिंग करना है, और लैंडिंग जब भी करो स्कैनर और आपका फाल्को पेट जरूर लेके आना। ये दो चीजें आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगी, क्योंकि स्कैनर बता देगा आपको आपके साथ बंदे जो उतर रहे हैं वो किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, वो कहाँ पे उतर रहे हैं, और जो आपका फाल्को पेट है आपको काफी ज्यादा फास्ट लैंडिंग कराएगा। और उसके बाद आपको गन के ऊपर उतरना, ऑलवेज गन के ऊपर। देख सकते हो मेरे आसपास गन था तो मैं यहाँ पे उतर गया। और गन लेने के बाद सामने वाला बंदा देख रहे हो भाई, मतलब ना फाल्को है और ना ही किसी गन के ऊपर और ना ही जल्दी लैंडिंग, भाई कुछ भी नहीं किया उसने। तो उसको मैंने यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आसानी से मार दिया। अब मैं यहाँ पे लूट कर रहा हूँ, तो लूट करते टाइम भी मैंने यहाँ पे क्रोनो का यूज़ किया। आप लूट करते टाइम भी क्रोनो का यूज़ कर सकते हो। सामने से एक बंदा दौड़ता हुआ आ रहा था, उसने मेरे को देख के अपना डायरेक्शन बदल दिया, तो उसको भी काफ़ी ज़्यादा डैमेज दिया हमने। और यहाँ पे कवर में आ गए। कवर में अगर आप नहीं जाओगे तो आसपास कितने बंदे उतरे वो तो आपको भी नहीं पता, और कहाँ कहाँ से बंदे आ जाएंगे और आपको मार देंगे वो कोई नहीं बता सकता। तो यार आपको सबसे पहले कवर में जाना है, जहाँ पे चारों तरफ से बिल्कुल कवर हो और कोई भी बंदा आपको साइड से ना मार पाए, क्योंकि स्टार्टिंग में अगर आपको साइड से किसी बंदे ने मार दिया तो आपका पूरा गेम ही खत्म हो जाएगा। आप देख सकते हो सामने की ओर बंदा गया, तो मैं यहाँ पे आ गया, देखते वो बंदा कहाँ पे गया है उसकी तलाश करते हैं यहाँ पे। बट उससे पहले मेरे को यहाँ पे एक डेड बॉडी दिखा, तो इससे मैंने ए आर एम उठा लिया। अब देख सकते हो सामने वाले घर में फाइट हो रहा है, ठीक है। रेम्बो नाम के बंदे ने उस बंदे को I think से मार दिया है। तो चलो यहाँ पे वेट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक लैंडमाइन लगा देते हैं, जिससे कि अगर वो बंदा खिड़की से जंप करेगा, विंडो से अगर वो कूदेगा तो वो बहुत ही आसानी से मर जाएगा, ठीक है, या फिर उसको डैमेज पड़ेगा। और हम यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते देखते वो बंदा यहाँ पे कब तक आता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे थोड़ी सी भी मूवमेंट नहीं करूंगा, बस सिटअप सिटअप करता रहूंगा, जिससे कि क्या होगा ना, मेरे को कोई हेडशॉट नहीं मार पाएगा पीछे से, और उस बंदे को लगेगा कि मैं यहाँ से चला गया हूँ, इसलिए मेरे पैरों का आवाज नहीं आ रहा है। देख सकते हो वो बंदा बाहर निकला, उसको मारने की कोशिश करी मैंने, बट यार वो बंदा भाग गया और क्रोनो लगा के देखो बैठ गया, ठीक है। तो अब हम कुछ नहीं कर सकते, उसके क्रोनो के एंड होने का यानी कि क्रोनो के खत्म होने का वेट करते हैं। और ये बंदा क्या करना चाहता है भाई, टीम अप करने की कोशिश कर रहा है। क्रोनो खत्म हुआ, इसको आसानी से मार दो भाई। यहाँ पे सोलो मैच खेलने आओ, टीम अप काहे कर रहे हो भाई? अगर तुमको स्क्वाड के साथ खेलना है तो स्क्वाड खेलो भाई।
क्रिमिनल देख के आ जाते टीम अप करने। उस साइड से एक बंदा आया, देख सकते हो कवर फायर से इसको मैं काफ़ी ज़्यादा डैमेज देने की कोशिश करूंगा। उसने भी मेरे को डैमेज दिया, मैंने भी उसको मेरे से ज़्यादा ही डैमेज दिया है। तो यार यहाँ पे मैंने अपने हेल्थ को पूरा कर लिया। अब क्या करेगा ना, उसके ग्लूअल को फोड़ेंगे, ठीक है। कभी भी कोई बंदा ग्लूअल लगाए तो उसके ग्लूअल को तोड़ दो, ठीक है, जिससे कि क्या होगा, वो बंदा समझ जाएगा कि आप काफ़ी ज़्यादा प्रो हो अगर आप उसके ग्लूअल को तोड़ोगे। और अगर खुले में है वो तो आप उसके ग्लूअल को तोड़ के उसको पूरा भी मार सकते हो, ठीक है। तो बहुत सी चीज़ें होती है गाइस जो आपके स्किल्स को इंप्रूव करती है, जिससे कि आपका गेम प्ले बहुत ज़्यादा बेटर होता है। मैं यहाँ पे ऊपर आ गया और वो बंदा वहाँ से भाग गया। मैं दूसरे विंडो पे जाके देखूंगा वो बंदा कहाँ पे गया है, देखते क्या होता है। यहाँ पे यहाँ से बंदा दिखता है या फिर नहीं। यहाँ से मैं जंप कर दूंगा और गाइज उस बंदे की तलाश करूंगा कहाँ गया आखिरकार वो बंदा, गया तो गया कहाँ भाई, कहाँ हो चच्चा? चच्चा नहीं चच्ची। अरे चच्ची तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? अरे ये पबजी वाला है क्या? ओ भाई साहब आके लेट गई एकदम पागलों की तरह भाई, ये था क्या? चलो गाइस इसको भी हमने मार दिया। I think से ये थोड़ा सा वो प्लेयर होगा, वो प्लेयर you know वो प्लेयर, समझ रहे हो ना, समझ रहे हो ना। तो गाइज अब क्या करेंगे हम, यहाँ पे आराम से लूट करेंगे। और आप एक चीज यहाँ पे नोटिस करना, मैं यहाँ पे जो लैंडमाइन को मैंने फोड़ा, मेरा ही लैंडमाइन था, तो मैं यहाँ पे पीछे की ओर जंप करके फोड़ा। मैं यहाँ पे चाहता तो मैं इसको गन से भी फोड़ सकता था, ब्लास्ट कर सकता, बट मैंने इसको जंप करके ही क्यों फोड़ा, because guys यहाँ पे होता ऐसा है कि अगर आप यहाँ पे गन चलाओगे तो एनिमी अगर कहीं आसपास होगा तो उस तक साउंड जाएगा, ठीक है, और वो हमारे पोजिशन को पता कर लेगा कि मैं कहाँ पे हूँ, वो हमको आके मार सकता है। बट अगर आप ऐसे जंप करके फोड़ोगे तो एनिमी को पता नहीं चलेगा कि आप कहाँ पे हो, उसको बस लैंडमाइन फटने का साउंड तो जाएगा, बट आपके फायर का साउंड नहीं जाएगा कि आप कहाँ पे हो, गन किस साइड से फायर हो रहा है, क्या हो रहा है, ठीक है। अब हम आ चुके हैं पिक पे, और पिक पे हम यहाँ पे आराम से बंदों की तलाश कर रहे हैं क्योंकि हमको किल करने, ज्यादा से ज्यादा हमको सोलो मैच में किल करने। और मैं यहाँ पे सामने की ओर जा रहा था, उस टाइम ही मेरे को यहाँ पे दिखा एक बंदा जो कि उधर से आ रहा है, शायद उसके आसपास और भी बंदा है। तो इसको मैंने काफी ज्यादा डैमेज दिया, उसने दो ग्लूअल लगा दिया। अब मैं क्या करूंगा, मैं सबसे पहले कवर में जाऊंगा, आपको भी खुले में रह के कभी फायर नहीं करना है, ठीक है। कवर में सबसे पहले जाना है। अब कवर में आने के बाद मैं यहाँ पे कवर फायर करूंगा भाई, अपने कवर से ज़्यादा निकलना ही नहीं है, वरना वो बंदा हमें हेडशॉट मार सकता है। और आपको तो पता ही है आजकल गेम के अंदर कितने ज़्यादा खतरनाक गन आ चुकी है, मतलब गन्स आ चुकी है, ए डब्ल्यू एम या फिर ड्रैगन ऑफ, ये सब गन अगर उसके पास हुआ भाई एक हेडशॉट या फिर दो तीन बॉडी शॉट में ही वो हमको ख़त्म कर सकता है। तो आपको भी यहाँ पे केयरफुल रहना है, आप ही सिर्फ एनिमी को नहीं मारोगे, वो भी आपको मार सकता है, ठीक है। मैं यहाँ पे आया, बंदे को मैंने देखा कि बंदा इधर से आके खिड़की से गया, तो अब हम क्या करेंगे ना, वेट करेंगे, अगर वो बंदा ऊपर आता है तो उसको यहाँ पे ग्रेनेड से मार देंगे, ठीक है। ग्रेनेड और लैंडमाइन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें होती है, तो ध्यान में रखना। देखो हमने यहाँ पे ग्रेनेड फेंका और वो बंदा खत्म हो गया। तो भाई समझो यार, समझो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस है ग्रेनेड का गेम के अंदर, आप समझो। अगर मैं यहाँ पे सीधा जाता तो ऐसा भी हो सकता था कि मैं बंदे को नहीं मार पाता, बट मैंने यहाँ पे ग्रेनेड फेंका तो बंदा कितनी आसानी से मर गया, मतलब क्या ही बोले और नो वर्ड्स गाइस। अब चलो यहाँ पे नीचे की ओर चलते देखते और बंदे कहाँ पे मिलेंगे। सामने से फायर का आवाज आया। ओ चच्चा क्या कर रहे हो, चच्चा क्या कर रहे हो तुम? गाइस इसके हेड पे एम ले जाने की कोशिश करी बट तभी आ गया यहाँ पे ड्रोन चच्चा और मेरे को पता चला कि इस साइड भी डबल डोर पे भी बहुत से बंदे, बहुत से नहीं मतलब दो बंदे, तो इन दो बंदों को भी मेरे को मारना पड़ेगा भाई। पूरे मैप को खाली करने का ठेका तो हमने ही ले रखा है ना, तो इसलिए इनको भी हमको मारना पड़ेगा। चलो भाई grenade OP in the chat लगा दो सारे बंदे। यहाँ पे भी ग्रेनेड फेंका और ये बंदा खत्म, बट एक और बंदा है ऊपर, उसके ऊपर भी हमको यहाँ पे नजर रखना पड़ेगा। ओ भाई जैसे ही मैं यहाँ पे आया इसने लगा दिया यहाँ पे ग्लूअल। भाई डरता है बंदा, नाम पढ़ लिया होगा ना या फिर क्रिमिनल देख लिया होगा। तो चलो अब क्या करेंगे हम, यहाँ पे कुछ कर भी नहीं सकते, हमारे पास ग्रेनेड भी नहीं है और गन से हम मार नहीं सकते। काम करते हम यहाँ पे पीछे की ओर जाते और एम लेने की कोशिश करते। अगर बंदा अपना हेड दिखाता है, इधर से उसका हेड दिखाई देता है तो हम उसको मारने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ये नेड कौन फेंक रहा भाई, उसको दिख गए क्या हम? गाइज यहाँ पे हेड लेने की कोशिश कर रहा था मैं बट उसका हेड नहीं दिखा यहाँ से, वरना हम उसको आसानी से यहाँ पे हेडशॉट मार सकते थे, बट उसका हेड दिखा ही नहीं भाई। तो हमारे पास एक और प्लान है, प्लान बी। सिंपली जाएंगे, उसने जो ग्लूअल लगाया उस ग्लूअल को तोड़ेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, उसको क्रोनो लगा के मार देंगे, ठीक है। देखते हैं ये प्लान हमारा सक्सेस होता है या फिर नहीं। अरे चच्चा तुम नेड काय कर रहे हो भाई, नेड काय कर रहे हो? चलो क्रोनो लगा के इसको भी कर दिया खत्म भाई। क्रोनो का कितना ज्यादा इंपॉर्टेंस है समझ रहे हो ना, गेम के अंदर एक एक चीज, छोटी से छोटी चीज का मतलब इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस है ना, एक छोटी सी चीज से आप पूरे स्क्वाड को उड़ा सकते हो, एक ग्रेनेड से आप पूरे स्क्वाड को उड़ा सकते हो भाई। जितना ज्यादा ये सब मतलब नॉर्मल लगता है ना उतना ज्यादा है नहीं, ठीक है। सब चीजों का आपको अच्छे से यहाँ पे यूज करना है। एक मेडकिट आपकी जान बचा सकता है और एक मेडकिट आपकी जान ले भी सकता है, ठीक है। एक मेडकिट नहीं हुआ तो आप वहां पे मर भी सकते हो। बस कुछ नहीं करना, जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे आप उतना ज्यादा अल्ट्रा प्रो लेजेंड मैक्स बनते जाओगे भाई। प्रैक्टिस एक इंसान को प्रो प्लेयर बनाता है, ठीक है, और कुछ नहीं होता। प्रो प्लेयर्स कैसे बनते हैं, बस प्रैक्टिस के दम पे बनते हैं और कुछ नहीं होता भाई। वो लोग भगवान थोड़ी ना, या फिर वो लोग जब पैदा हुए थे तब से गेम खेलना उनको भी नहीं आता था, वो लोगों ने प्रैक्टिस किया, उससे ज्यादा और कुछ भी नहीं भाई, कुछ भी नहीं। चलो ऊपर शायद से दो बंदे, ये लो उनका आपस में फाइट हुआ। अब हम करेंगे यहाँ पे थर्ड पार्टी, जल्दी से चलते ऊपर और इस बंदे को भी मार देता। अबे मरा क्यों नहीं भाई, भाई मर जा भाई। ओके गाइस चलो ये बंदा भी खत्म। और यहाँ पे जल्दी से इसको लूट वूट लेते हैं, देखते हैं क्या क्या मिलता है इसके पास से हमको। Dragon of guys S V D gun काफी ज्यादा ओपी है भाई। कितने ग्लूवल है तेरे पास, कितने ग्लूवल लेके रखा भाई। और गाइस मैं आपको एक चीज और बता देना चाहता हूँ, ओवर लूट कभी भी नहीं करना, मतलब ज्यादा लूट कभी भी नहीं करना है। जितना आप मतलब जितना आप एमओ यूज कर पाओ। मैंने देखा है बहुत से बंदे क्या करते हैं, ड्रैगन ऑफ के अंदर भी भाई तीन सौ चार सौ एमओ लेके रखते, तो भाई ड्रैगन ऑफ में इतना एमओ आप करोगे क्या, ये तो इतना लेट लेट फायर करता भाई। इसमें मैं बता रहा हूँ सौ से ज़्यादा एमओ लेना भी पागलपंती है, ठीक है। ड्रैगन ऑफ में सौ डेढ़ सौ आसपास ही एमओ लेना, उससे ज़्यादा एमओ मत लेना। शॉटगन में भी ज़्यादा एमओ सौ डेढ़ सौ मत लेना भाई, तीस चालीस एमओ शॉटगन का भी बहुत होता है। तो यार इसलिए ओवरलूट मत करो। उस जगह पे आप यहाँ पे मेडिकिट या फिर ग्लूअल ग्रेनेड ये सब ले सकते हो।
देख रहे हो ड्रैगन ऑफ का पावर देख रहे हो भाई, हाई डैमेज वाले गन काफी ज्यादा हेल्प करती है। फिर से देखो भाई यहाँ पे फिर से एक हेडशॉट मारा, तो यार एक हेडशॉट ही काफी है एनिमी को खत्म करने के लिए, या फिर तीन चार, तीन चार भी नहीं भाई, दो से तीन बॉडी शॉट, एक दो तीन, बंदा खत्म बस भाई ये दो तीन किल किए मैंने, बस आपको यही बताने के लिए भाई हाई डैमेज वाला गन यूज करो, जैसे कि ड्रैगन ऑफ पैराफल और A W M M eight two भी तो भाई कतई मतलब किंग है भाई, क्योंकि आप उससे ग्लूअल के आर पार मार सकते हो।
खत्म।
और यहाँ पे गाइस अब हम पहुंच चुके हैं लास्ट जोन में। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास जितनी भी चीजें हैं जैसे कि लैंडमाइन या फिर उसको क्या बोलते हैं भाई, कुछ भी बोलते हैं, ठीक है। लैंडमाइन सबसे पहले हम यहाँ पे दो जगह लगा देते, एक तो विंडो पे लगा दिया और एक गेट पे लगा दिया, जिससे कि क्या होगा अगर विंडो से कोई आएगा तो वो भी डैमेज खाएगा, अगर गेट से कोई आएगा तो वो भी डैमेज खाएगा। और भी लैंडमाइन होता तो जितने भी गेट और विंडो है सब जगह लगा देते, बट और था नहीं। अब देखो ये इसको मिनी ड्रोन या फिर क्या बोलते हैं गाइस, इसका जो नाम है वो कमेंट करना, ठीक है। इसका यूज हम यहाँ पे कर देते हैं क्योंकि लास्ट जोन है और बंदों का पता लगाना जरूरी है। देख सकते हो पीछे की ओर एक बंदा है और यहाँ पे हमने तीनों ड्रोन यूज कर दिए, मिनी ड्रोन क्या बोलते हैं भाई, इसका नाम कमेंट करना। पीछे की ओर एक बंदा और सामने की ओर तीन बंदा है, तो हमको सामने की ओर नजर रखना है। एक बंदा हमारा ज्यादा कुछ नहीं कर सकता, बट अगर सामने से तीन बंदे आ गए ना भाई कांड हो जाएगा। तो यार सामने की ओर नजर रखते हैं। और गाइस जब तक हम यहाँ पे नजर रख रहे भाई जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। इसी तरह की खतरनाक खतरनाक tips and tricks की वीडियो आपको इस चैनल पे देखने को मिलती रहेगी और फनी वीडियोस भी मिलेगी और लाइव स्ट्रीम भी होता है, तो गाइस सारा कुछ मिलेगा। देख सकते हो सामने की ओर से एक बंदा जा रहा है, इसको हम यहाँ पे डैमेज देने की कोशिश करते हैं और यहाँ पे इसको काफी ज्यादा डैमेज भी पड़ा है भाई। तो मैं कहाँ पे था, हाँ ऐसी वीडियोस आपको देखने को मिलती रहेगी, तो यार जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिखेगा, उस सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करके उसके बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पे सेट कर दो। और गाइज आप यहाँ पे एक और काम कर सकते हो, आप पीछे से सारे गेट को या फिर विंडोज को ब्लॉक कर सकते हो, जिससे कि कोई ग्रेनेड ना फेंक पाए और गेट से कोई आ ना पाए, और आप सामने की ओर ही पूरा का पूरा अपना अटेंशन या फिर ध्यान दे सकते हो, ठीक है। अब गाइज यहाँ पे जो जोन था लास्ट वाला जोन, वो पीछे की ओर बना, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, सबसे पहले मैं जोन में जाऊंगा और पीछे एक बंदा था इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा घूम के जा रहा हूँ और बिल्कुल घर के अंदर से जा रहा हूँ। अगर मैं खुले में गया कहाँ से मारेगा बंदा पता भी नहीं चलेगा और मैं ख़त्म हो जाऊंगा। तो बूया भी करना जरूरी है। ये देखो एक लड़की आई भाई, एक लड़की आई, इसको हेडशॉट से ख़त्म। भाई मेरे को यहाँ पे क्रोनो यूज़ करना चाहिए था या फिर ग्लूअल लगाना चाहिए था, बट मैंने यहाँ पे सीधे सीधे मारा, तो ये मेरी गलती थी। मैं नेक्स्ट मैच में इसको इम्प्रूव करूँगा और यहाँ पे मेड किट करते करते मैं यहाँ पे क्रोनो लगा लूँगा, ठीक है। तो अब गाइज बस यहाँ पे अपना हेल्थ भी पूरा कर लिया, वेस्ट भी रिपेयर कर लिया। लूट तो भाई थर्टी वन ग्लूअल है हमारे पास, थर्टी वन ग्लूअल में पता नहीं भाई हम कितने बंदों को संभाल सकते हैं थर्टी वन ग्लूअल में। तो अब क्या ही बोले गाइज, देख सकते हो जोन भी श्रिंक हो रहा है, देखते हैं सामने की ओर से बंदे आते हैं या फिर नहीं। एक बंदा आया, इसको दो तीन गोली मारने के बाद मेरे को यहाँ पे ग्लूअल लगाना पड़ा। एंड अरे चच्चा तुम उस साइड ग्लूअल क्यों लगा रहे हो, कोई बंदा आ रहा है क्या उधर से? गाइस देखते कोई बंदा कहाँ से आ रहा है। ये लो चच्चा इधर से आ गया। अब गाइस देखो अब जितने भी चीज़ें हैं ग्लूअल और ग्रेनेड सबका यूज़ करना है। सबसे पहले तो यहाँ पे ग्रेनेड फेंक के देखते क्या बंदा वो मरता है या फिर नहीं।
टाइमर लगा के गाइस यहाँ पे फेंक देते हैं और नहीं मरा भाई, वो बंदा इस साइड आ गया आई थिंक से। तो गाइस क्या करना चाहिए यहाँ पे, आप लोग बताओ क्या करना चाहिए यहाँ पे। अरे भाई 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 गाइस वो भी यहाँ पे ग्रेनेड फेंक रहा, मैं करूँ तो करूँ क्या, जाऊँ तो जाऊँ कहाँ भाई। तो जल्दी से यहाँ पे मेरे पास बहुत ग्लूवल है भाई, इतने ग्लूवल है ना, मतलब मैं नहीं मर सकता इस मैच को, तो बूया करना कंफर्म है। चलो गाइस एक ग्रेनेड फेंक के देखते क्या वो बंदा मरता है। नहीं मरा, बट वन वन जीरो का डैमेज पड़ा, एक सौ दस का डैमेज, बस नाइन्टी हेल्थ का बचा है बंदा। उसको मारने की कोशिश करते, ग्लूवल का भरपूर यूज, एक गोली मार के ग्लूवल, एक गोली मार के ग्लूवल, भाई हेडशॉट पड़ा, मारा क्यों नहीं। ओके गाइस, तो इस मैच को कर लिया हमने बूया। आई होप गाइस आपको इस वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा और गाइस आप भी सोलो मैच में बेटर परफॉर्मेंस दे सकते हो। बस इन टिप्स को फॉलो करो, मैंने जिस जिस प्लेस पे जिस जिस सिचुएशन पे जो जो चीजें यूज की है आप भी उसी तरह अप्लाई करो और ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो, जिससे कि आपका गेम प्ले भी बहुत ही ज्यादा अच्छा हो पाएगा। तो गाइस बस कुछ नहीं है, प्रैक्टिस करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करो। बस आज का वीडियो यही तक था, अब मिलता है किसी और वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।